शाह जी ने यहां मिटिक बुला के होम डिपार्ट्परेंट में ये सब दोनों जो हैं दोनों माफ कर दिया अभ्यांस में रख दिया हैं और जब तक ये आल इंडिया मोटर ट्रांसपोर्ट से नेक्स मिटिक नहीं होगी कोई भी लागू नहीं होगे आपकी चिंता हिट एंड रन केस में जो आपकी चिंता थी कि 10 साल की सजा होगी जुर्माना होगा आपकी चिंता नहीं बलकी हमारी चिंता है आप हमारे परिवार का एक सदस्य हैं और मालक है तो चालक है चालक है तो मालक है ये चिंता का संग्यान एमटीसी ने अपनी जिम्मेदारी को समत्य हुए सई वक्त पर 28 दिसंबर को ही प्रधान मंत्री जी और अमिज शाजी को पत्र लिखकर इसमें क्यार नुकसान हो सकता है और ये लागू होगा तो क्यार नुकसान होगा किस तरह देश प्रभावित होगा ये चिंता हमने व्यक्त करा दी थी लेकिन अक्सर देखा जाता है कि सरकार समय पर संग्यान नहीं लेती है वही हुआ जो चिंता हमें थी जो डर था जो भै था वो एक तारिक से दिखने लगा और आपकी चिंता हम दिल्ली में भारत सरकार पर पास लेके आये हैं आज हमें साथ बजे ग्रे बंत्राले ग्रे सचीव भल्ला जी के अध्यक्ष्टा में उच्छ तर्य एम टीसी के पदिकारियों से मिटिंग हुई और आपको सूचित करते हुए हमें ये खुशी है कि 106 इन ब्रैकेट दो में जो 10 साल की सज है और जुर्माना है वो कानून अब तक लागू नहीं हुआ है वो कानून अब तक लागू नहीं हुआ है और हम आपको पूरा अस्वाशन दिलाते हैं कि कानून लागू नहीं होने देंगे आपको कोई चिंता करने की जुरत नहीं है जो भी निरने होगा आपकी चिंता हम बार बार मंत्राले में भारा सरकार के पास लेके आ रहे हैं लेके आएंगे आपको एक बार फिर सुचित करना कर रहे हैं कि आपके जो मंशा है कि दस साल की सजा और जुर्माने का कानून अभी लागू नहीं है अभी लागू नहीं है और हम आपको आस्वाशन दिलाते हैं कि आगे भी हम आप ये कानून लागू नहीं होने देंगे अगर ये कानून लागू होगा तो हमारी डेट बॉडी के ऊपर सरकार को चलना पड़ेगा तो ये कानून लागू कर पाएगी हम आप से अपील करते हैं कि आपकी चिंता जो मंशा थी उसका हल निकल चुका है आप से अपील करते हैं कि अपने वाहन उपर आईए अपने वाहन बिना कोई डरके चिलाईंडिया हम पूरी टीम यह है कि पहले भी हम कहते आये रहे हैं मीडिया के माध्यम से भी कहते आये हैं यह पहला आंदोलन था जो spontaneous reaction थी जो spontaneous reaction थी इस तरह का जो भी आंदोलन होता है देश के लिए बहुत खत्रा पैदा करता है और ऑफिशली हम परिवार का सदस्य हैं यह कानून का विरोध करते थे उनके साथ में खड़े थे हम constructive dialogue में विश्वाश रखते हैं और constructive dialogue के माध्यम से इसका हल निकला है जो आपको हमने बताया है कि यह कानून लागू नहीं है और यह कानून लागू नहीं होने देंगे जो चिंताएं ड्रैवरों की थी और इंडिया मोटे के पास आजाएगी उन्हें सपस्टी सपस्ट कर दिया कि 1062 10 साल की सजया जुर्माना का कानून लागू नहीं है और इसे आगे हम चर्चा करेंगे और हमें आश्वाशन दिया है और यह हम भी उनसे अश्वाशन करके कानून आगे भी लागू नहीं होगा एक प्रकरिया है देखिए सुनिया बात कॉछा आज चर्चा का विशे नहीं है तर जो अंगार लगी है उसे क्या से पुझाना है सुनिया मेरी बात उस में हम नहीं जाना चाते आप अलग से प्रेस कॉन्फरेंस कर लीजिए जो जो आपनी में नहीं जो मंशाय होएंगे उसका जुआब देंगे आज आज हमारा हल निकालना था हमने हल निकाला है कानून आज की डेट में लागू नहीं है और आगे भी लागू नहीं होगा कर दो हमार आज होगाई से जिकालना था आज होगा जो जोगवाई आज होगा है